अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं Faisal Mani cricket show. Afghanistan cricket के लिए एक और बड़ा जबरदस्त दिन है क्योंकि Rahmanullah Gurbaz ICC ranking में top 10 में आ चुके हैं टी ट्वेंटी के अंदर और ओडीआई के अंदर भी। तो Afghanistan cricket की जो हम बातें करते थे अपने चैनल पे कि ये जो टीम है वो ऑन the rise है, इनकी दिन ब दिन क्रिकेट इंप्रूव हो रही है। अब आईसीसी ने उस पर मोहर लगा दी है, ठप्पा लगा दिया है और रैंकिंग से हमें साबित हो रहा है कि अब इनके प्लेयर्स ना सिर्फ कंपेटिटिव क्रिकेट खेल रहे हैं बल्कि दुनिया के साथ दुनिया के जो दिग्गज प्लेयर्स हैं उनका मुकाबला भी कर रहे हैं।
इमरान, पहले तो सबसे पहले अफगानिस्तान के जितने भी हमें फैंस देख रहे हैं इस बात पे लाइक करें वीडियो को और ज़रूर बताएं कि वीडियो कहां से देख रहे हैं। इमरान, ये बात तो हम काफ़ी अरसे से कर रहे थे, लोग कह रहे थे कि यार अफगानिस्तान पे आप इतना फोकस क्यों करके बैठे हुए हैं। भाई हमें फ्यूचर का पता है कि फ्यूचर उनके साथ है और जब आपके खिलाड़ी top 10 में आने लग जाएंगे, दुनिया में नजर आने लग जाएंगे, तो इसका मतलब है कि आपकी टीम भी आने वाले वक्तों की एक अच्छी टीम बनने वाली है। जब आपका rashid khan होगा top 10 में, जिस तरह आपके
देखिए rashid khan तो ICC ranking को, टी ट्वेंटी की रैंकिंग को खास तौर पर डोमिनेट करते आए हैं एज अ बॉलर। लेकिन देखिए अब नए नए प्लेयर्स, अब रहमान, अब बैटिंग में भी इंप्रूवमेंट हो रही है, बॉलिंग में भी इंप्रूवमेंट हो रही है।
अब बैटर्स आ रहे हैं ना,
तो देखिए ऐसे ही नहीं हम कहते, ऐसे तो हम नहीं कह रहे थे ना काफी अर्से से कि यार Afghanistan cricket को देखे लोग, Afghanistan cricket दुनिया के आने वाले वक्त की बड़ी खतरनाक टीम होने वाली है।
हम्म
रहमानुल्लाह की जो रैंकिंग है वो मजीद बेहतर होगी, खास तौर पर ओडीआई के अंदर। उसकी एक खास वजह है, देखिए जब रैंकिंग का ये मसला है आईसीसी का, जब आप बड़ी टीमों के साथ खेलते हो, उनके खिलाफ परफॉर्म करते हो तो आपकी रैंकिंग जल्दी बेहतर होती है।
ज्यादा पॉइंट
अब आगे आ रही है चैंपियंस ट्रॉफी और अफगानिस्तान उसके लिए क्वालिफाई ऑलरेडी कर चुका हुआ है। अफगानिस्तान ने एज ऑन अगर यही ग्रुप रहते हैं तो ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका के साथ खेलना मेरा ख्याल है।
जी बिल्कुल ऐसे ऐसे ही
हाँ, और तो इन तीन टीमों के खिलाफ अगर वो परफॉर्म करते हैं तो उनकी जो रैंकिंग है वो बड़ी जबरदस्त और मजीद बेहतर होगी।
हम्म और जिम्बाब्वे के साथ रिसेंटली अभी इन्होंने सीरीज खेलनी है, उसमें टी ट्वेंटी भी खेलने हैं, उसमें इन्होंने ओडीआई भी खेलने हैं।
तो अपॉर्चुनिटीज तो है इनके पास।
तो जो जो गुरबाज है इनके पास इनके पास और चांसेस है। अगर सातवें नंबर पे ओडीआई पे है, दसवें नंबर पे टी ट्वेंटी में, तो हो सकता है आपको टॉप फाइव में भी आ जाए, क्योंकि अगर एक आधी सेंचुरी और लगे, जिस तरह इनको मजा आता है सेंचुरी बनाने में, जल्दी जल्दी सेंचुरी बनाते हैं, फोर्टी फोर इनिंग में आठ सेंचुरी बना चुके हैं, तो एक दो सेंचुरी और लगी तो ये टॉप फाइव में भी आ सकते हैं। और शायद पहले शायद बैट्समैन में, मैं अगर गलत नहीं हूँ तो शायद पहले अफगानी बैट्समैन होंगे जो टॉप फाइव में आ जाएंगे।
और देखिए अभी तो इनकी आप कह लें कि इंडिविजुअल जो रैंकिंग बेहतर हो रही है, लेकिन अगर इनको मैचेस ज्यादा मिले, जो कि हम पिछली वीडियो में कह भी चुके हैं कि कंपेटिटिव क्रिकेट अफगानिस्तान के साथ बड़े बड़े मुल्कों को जैसे पाकिस्तान हो गया, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, इनको ज्यादा से ज्यादा खेलनी चाहिए। और जब ये खेलेंगे इनकी एज अ टीम भी रैंकिंग बेहतर होगी। और लाजमी बात है कि अगर ये टेन दसवें या ग्यारहवें नंबर पे या जितने भी नंबर पे इस टाइम पे खड़े हुए हैं, ये टॉप फोर में भी आ सकते हैं रैंकिंग के अंदर।
देखिए बाकी आपने सही बात की, ज़्यादा मैचेस खेलेंगे तो इनके प्लेयर्स की रिकॉर्ड भी अच्छे होंगे, सेंचुरी ज़्यादा बनाएंगे। और मानिए देखिए जिस तरह आपने बैट्समैन की बात, गुरबाज की आपने बात की है, देखिए इनकी जो स्टैट्स है, अभी तो आपने बताया था पिछली वीडियो में कि यार ये तो विराट कोहली, बाबर आजम को पीछे छोड़ गए हैं।
फोर्टी फोर इनिंग में शायद आठ सेंचुरी बना के बैठे हुए हैं, तो इनको जब ज्यादा मैचेस मिलेंगे तो इनके रिकॉर्ड और बेहतर होंगे। जब देखें एक दो तीन चार प्लेयर इस तरह के अगर चार प्लेयर इनको मिल गए टॉप रैंकिंग में आ गए तो इसका क्या मतलब है, उन प्लेयर्स का फायदा नहीं है, एज ए टीम इनका फायदा होने वाला है और ये टीम आगे जाने वाली है। तो एक इंडिविजुअल परफॉर्मेंस तो साइड में रखे, देखिए इंडिविजुअल परफॉर्मेंस क्रिकेट ग्यारह प्लेयर्स की गेम होती है। एक राशिद खान, मोहम्मद नबी ने काफी अरसे तक इस टीम को संभाला हुआ था, वो अकेले परफॉर्म करते थे, वो सुपरस्टार बन चुके हुए थे, लेकिन एज ए टीम अच्छा नहीं कर रही थी टीम। लेकिन जब इनके दूसरे प्लेयर भी साथ साथ इनके साथ मिल जाएंगे और चार पांच प्लेयर अच्छा करने लग जाएंगे तो एज ए टीम अच्छा करेंगे ये।
बिल्कुल आपने ठीक बोला है। और Afghanistan cricket के पास देखें एक चीज़ की कमी नहीं है, उनको बहुत ज़्यादा एडवांटेज है। वो मैं हर वीडियो में जिक्र करता हूँ और मुझे बड़ा मज़ा आता है जिक्र करते हुए कि इनके पास जो टैलेंट है वैसे भाई वो बहुत ही आउटस्टैंडिंग है। अब देखें इनके पास अब जैसे सदीकुल्लाह अटल है, यंगस्टर है, गुरबाज की जगह लेने के लिए तैयार है, इब्राहिम जादरान की जगह लेने के लिए तैयार है। इनके पास जो बॉलर्स की लोट है, राशिद खान अगर खुदा ना खास्ता अभी रिटायर होते हैं, हालांकि उनका भी अभी अभी तो करियर बहुत लंबा पड़ा, लेकिन मैं एग्जांपल दे रहा हूं, तो उनका ऑल्टरनेटिव मौजूद है इनके पास।
कोई हाँ
उनके पास अभी ये ए एम गजनफर आ चुके हैं, इसके अलावा इनके पास आपको पता है कि पहले मुजीबुर रहमान भी है और सब यंगस्टर हैं।
मुजीबुर रहमान, नूर अहमद, हम्म।
तो ये जब यंग यंगस्टर इतना तरक्की कर रहे हैं, इनको एक्सपीरियंस आ गया है, जल्दी एज पे ये टीम में आए हैं, तो इसलिए तो हम कहते हैं देखिए जो हमें सीरियस नहीं ले रहा है भाई सीरियस लेना स्टार्ट कर दे, क्योंकि Afghanistan cricket हमें ही जो है वो हम, हमारी जो बातों को सेकंड करेगी फ्यूचर में जाके।
और देखें आप पहले कुछ कुछ अरसा पहले आप कहते थे ना तो अफगानिस्तान में सिर्फ एक ही आपको नजर आती थी कि यार इनकी स्पिन बॉलिंग स्ट्रॉन्ग है। हर बंदा ये बात करता था कि इनकी जो स्पिन डिपार्टमेंट है बहुत स्ट्रॉन्ग है, बैटिंग के लिहाज से इतनी बात नहीं होती थी, बैटिंग भी इंप्रूव कर गई है। और एक पहलू जो मुझे लगता है कि इनका जो जो बड़ा जल्दी इंप्रूव किया है वो है फास्ट बॉलिंग। फास्ट बॉलिंग में आगे ऊपर से विकेटें उड़ाते हैं, जब ऊपर से विकेटें फास्ट बॉलर उड़ाएंगे, नीचे इतना तगड़ा जो है ना वो स्पिन डिपार्टमेंट होगा, तो मानी टीम ये वाकई तगड़ी है।
देखें पहले Afghanistan cricket यहाँ थी, देखें अब वो आहिस्ता आहिस्ता स्टेप बाय स्टेप जो देखें तरक्की कर रहे हैं और अब वो यहाँ खड़ी है। लेकिन अब आगे ये वक्त भी आएगा कि वो यहाँ रहेंगे और फिर उसके बाद फ्रेम से बाहर हो जाएंगे, टॉप भी करेंगे। तो ये चीज़ होती है। और अफगानिस्तान जैसे पाकिस्तान इंडिया स्टार्टिंग में जब ये नया मुल्क बना था, आपको पता है कि ये वेस्ट इंडीज ऑस्ट्रेलिया के करीब भी नहीं आते थे, तो ज़बरदस्त खेले हैं।
हम्म।
एक वाहिद जो टीम है बांग्लादेश जो तरक्की नहीं कर सकी, लेकिन बाकी सारी टीमों ने जब भी इंटरनेशनल क्रिकेट खेलना स्टार्ट किया तो तरक्की की है। अफगानिस्तान को अपॉर्चुनिटीज जैसे मिलती रहेंगी ये अवेल करते हैं और परफॉर्म कर रहे हैं।
और मुझे एक टीम और नजर आती है, अगर नेपाल को कभी मिला ना मानी, मुझे लगता है नेपाल बड़ी जल्दी तरक्की करेगी। और तो कि आपने बांग्लादेश की बात छेड़ दी है तो वाकई अनफॉर्चुनेट है, पच्चीस साल हो गए हैं इंप्रूवमेंट कोई नजर नहीं आ रही। और जो रिसेंटली हमने देखा है ना, पाकिस्तान को जरूर आगे चले गए, लेकिन जो उनकी परफॉर्मेंस है ना वो कहते हैं उधर की उधर ही खड़ी हुई है। लेकिन अफगानिस्तान ने दस साल में जितनी तरक्की की और खास तौर पर पिछले तीन साल में जितनी इंप्रूवमेंट आ रही है और जो चीज़ें हम हाईलाइट कर रहे थे अपने अपने इस शो में, वो चीज़ें अब सबूत के साथ अब प्रूफ भी हो रही हैं, तो ज़बरदस्त इनके लिए फ्यूचर ज़बरदस्त है इनका।
चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।